डियर स्टुडेंट आज किस वीडियो में बात करेंगे बिये थर्ड समस्टर के सोसोलोजी यानि की समास साफ्तर के most important question and answer के बारे में आज किस वीडियो में जो question है और उसका answer है वो आपके exam के लिए बहुत ही महात्पूर है तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं औ हो यह है कि तलाक जिसको हिंदी में बोला जाता है बिवाहा बिच्षेद क्या है यह सारे question आपके exam के लिए महात्पूर है अब यह मत बूलिएगा कि यह पिछले फाल के हैं फिरिच के हैं बुक के हैं question bank के में आपको जानना यह जरूरी है कि कौन से महात्पूर्ण प्रस् चलिए तो इसका उत्तर लिखें कि सब लोगों को तलाक की परिवासा अच्छे से मालूम है लेकिन एक अगर step by step लिखना हो second wise में तो कुछ इस प्रकार लिखेंगे कि बिवाह बिच्षित से यानि की तलाक से मतलब है पती-पत्नी के बेवाहिक संबंधों का समाजिक और का समाज सोसाइटी में जहां पर रहे हैं और साथ-चाथ में कानून के निगाह में आप लोग दूएक दूसरे से अलग हो जाना ठीक है यानि कि बिवाह का जो संबंध हो जाना ठीक है हिंदू समाज में पती-पत्नी के बेवाहिक संबंधों का बिच्षेद आधार्मिक माना जाता है मतब कि हिंदू समाज में यह कहा गया है कि अगर पती-पत्नी बेवाह के बाद अलग हो रहे हैं तो यह धर्म के खिलाफ है अधार्मिक माना जाता है लेकिन कानून है सिस्टम है तो इस लिए इसको अप्रूबल भी देग दी गई है कि जो भी संतुष नहीं है है रहना चाहा रहे हैं तो बेसको सोस्चान्त रहें कानूनी भी से वह लोग तालाक ले सकते हैं ठीक है और किन कारणों से बीवाब इच्छेतْ आतास ना किन कारणौं से तलाग लिया जाता है कोई कारण हो गया कोई inspection कहीं पर जाता है या फिर अलग-छframesर आ यह पिर इच स्ट्रियों की इफ्थित सुधारने के लिए दुफ्रिय शुखी धंबत्य जीवन के लिए तीफराह समाजिक गत्सिलता बनाया रखने के लिए ठीक है बिवाविच्छित की आवस्च्ता निम्नकारणों से होती है कि समाजिक परिवर्तन में आर्थिक कारक का उल्ले कीजिए यानि कि समाज में जो परिवर्तन होते हैं ठीक है उसमें जो आर्थिक कारक होते हैं उसके बारे हम लिखना है यह भी कोश्चिन हो सकता है कि समाजिक परिवर्तन में आर्थिक कारक की जगह हो सकता है कि राजनितिक समाजिक धार्मिक यह तरीक य की कारक पूछे जा वकते हैं तो आप समाजिक परिवर्टन में आर्थिक कारक के लबार राज नेत्थी कारक धार्मिक कारक और समाजिक कारक यह भी आपको त्यार कर लेना खी थिए काफी helpful question है और इसका उत्तर लिखेंगे ध्यान पूर्बक सुनिएगा कि समाजिक परिवर्तन का पर मुख कारण आर्थिक कारक है यानि कि समाज में जो परिवर्तन होता है उसका मुख के कारण आर्थिक कारक है जब उत्पादन का कारे हाथ से किया जाता है तब समाजिक समंधों का स्व पतियों से संगर्स करने लगा इससे समाजिक धाचे और समाजिक सम्मंदों में ब्यापक परिवर्तन हुए अता आज किसी भी दूफरे कारक की अपेच्छा आर्थे कारक को समाजिक परिवर्तन का अतधिक महत्पूर कारण माना जाता है आप सबी को मालुं होगा कि पहले जतने ही कार किये जाते थे ठीक आज से 15 20 साल पहले 25 साल ठीक है बहुत ज्यादा जो कार होते यह जितुखे जतने ही कार लगवालम मैंवल यहनिक नहीं की मनस्म के द्वरा किये जाते थे लिकिन अब क्या हो गया आप लोग जानते वी होंग कि मसीन आ गई हैं हर चीज काम करने के लिए मसीन आ गई जैसे कि आपने देखा होगा कि पहले जो किसी चीज की खुदाई किया जाते थी तो मनुस्य प्रजी फावड़ा करते थे लेकिन अब क्या हो गया कि जैसी भी चल गई फोको लेंड चल गई ठीक है तो इनके मादम से कार कर किया दाने लगा पहले कोई चीज जाने के लिए इंसान पैदल जाता था लेकिन आज कल बाइक हो गई है कार हो गई है तो इसी तरह हर एक छेत्र में ठीक है जो चीज मैनुवल हुआ करती थी अब वो मशीनरी हो गई है ठीक है अब आप देखते हैं कि कोई ऐसे रिबोट बन गए है कि वहाँ पर इंसान की जुरूत ही कम तो वो देखे रिबोट लेकर आने लगा है तो इसी तरह हर एक छेत्र में मनुष का अफ्थान मसीन ले ले रहा है ठीक है तो वही चीज इसमें बताई गई है तो आपको इसके बारे में अपने इसाफ़े डीटेल में लिख सकते हैं क्योंकि इसमें मनुष का जो काम है या जो अधकम पढ़ने लगे तो इंसान बिरोजगार होने लगे तो वो आर्थिक रूप से समस्या उनको आने लगी तो इस तरह इसका उत्तर लिखेंगे राममान कोईश्चिन साबित हो सकता है ध्यान लखेंगे अगला कोईश्चिन है कि जनसंख्या तथा क्रांत से आप क् साफ्त्री हैं इन्होंने कहा है या फिर इनके मतानुसार जिस समय जनसंख्या में अधिक परिवर्तन होते हैं मतलब जो जनसंख्या होती है जो लोग बाग रहते हैं हम सब आप ठीक है इसमें जिब अधिक परिवर्तन होते हैं तो उसी समय ब्यक्तियों में मानसिक से समाज के विभिन समोहों को समाजिक और आर्थिक ब्रद्य का हाश होता है इस प्रक्रिया में निम्न वर्ग के लोगों को उच्च वर्ग में जाने फे रोकने कि जितने अधिक उपा किये जाते हैं उतनी ही क्रांत की सम्मावना अधिक बढ़ जाती है ठीक है और आवस्ट्यविधाएं प्राप्त नहीं कर पाते हैं मतब जन संख्या बढ़ जाती है मैं जन संख्या बढ़ एगी सिंपल सी बात है जो सम्मावन नहीं वह पाता ये प्राप्त नहीं जाता बाई कोई चीज है अगर उस विधां को नहीं मिले कि कोई बगल में फिर को यह प्रति इनके मन में आप इस प्रकार दोने ही प्रस्थतियां क्रांतिक का कारण बनती तो इसको हम कहेंगे जन संक्या तथा क्रांती का कारणा ठीक इस तरीके से आप इसका उत्तर लिखेंगे जो कि एक हिल्फुल कोश्चन साभीत हो सकता ही जाम के लिए ठीक है कि पहाना है कुछ चीज जो होनी चाहिए नहीं होती है तब समाजियों के द्वारा समाजिक के सुधार के लिए अन्तरकत है तुप दर लिखेंगे कि समाजिक आंदोलन जो सोसर तथा अन्या के विरुद्ध अत्वा किसी नई समाजिक बिवस्ता के निर्मार के लिए होता है उसे दो भागों में बाटा जा सकता है पहला प्रथम समान्य समाजिक आंदोलन और दूतिय विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् ठीक है इसके बारे में आपको दरूर ध्यान रखना अच्छे से पढ़ लीजेगा समझ में आ जाएगा ठीक है इन में दोनों में से कोईशन भश जाएगा और अभी तक मैंने आपको परिभाफ़ा दियो समाजिक समाज सुधार जो अंदोलन है उसकी ही दी थी लेकिन फिर से समाजिक दोस्ता को सीवकार करते हैं उसके दोस्तों के निराकरण का प्रियाफ़ करते हैं उसको कुछ्छ समाज करने के लिए उसका उपाए हल ढोन ने लिए ये पिर सुधार के अदौन को क्रिकरिया करते हैं करेंगे सिंपल से बात है कि आर ने तो काल वह पूर्ती होगी हो एक न्याय मौनलो की प्रति जुकावद तथा उसे विक्तुत का विकास संभव पाता है जो शुदार आंदोलन को लोग आदर के साथ इफले देखते हैं क्योंकि वर्तमान समाजिक बेवस्था को सुभिकार करते हुए उससे आर्दस प्रारूत देने का प्रयात करना मतलब उसमें इंप्रूब्मेंट उसमें अच्छा कितना क्यादा रखता है उसके लिए वह प्रयाफ करता है ठीक है उसके बाद इसे में अगला पॉइंट है कि वर्तमान समाजिक संस्थाएं भी इसकार में एक्षिद्ध हो गया मंदीर हो गया फ्रेस हो गया कलब हो गया तता सरकार आथ के माध्यम से सुधार आंदोलन को बल मिलता है ठीक है इस बात को भी ध्यान लखेंगे और यह समाजिक सुधार आंदोलन यह आभी तो नहीं किये पहले किये गए हैं कई बार लगातार ठीक है और उनसे काफी ज्यादा सुधार आया है और सुधार आने के कारण ही आज ही आप भी थर्ट समस्टर सोस्यलोजिक सब्जेक्ट में आप इसके बारे में पढ़ रहे हैं ठीक और इसके बाद यहां पर अगला पाइंट है कि सुधार आंदोलन की यह विशेष्टा है कि वह जन्मत और अपनी और आकर्सित कर लेता है ठीक है तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे और अगला कोश्चिन इसी में है कि सुधार आंदोलन का उद्देश क्या है कोई च समाज करने के लिए यह समाजिक आंदोलन किया जाता है तो पहला उद्देश यह होगा और प्रमुक समाजिक समस्या हैं जिनको केंद्र मान कर सुधार आंदोलन प्रारम हुए मतलब कि कुछ समाज की कुछ प्रमुक समस्या है common problem है ठीक है और इन्हीं को देखते हुए इन् समस्या को हटाने के लिए जो आती हैं यह सभी ठीक है इसलिए समाजिक आंदोलन किये जाते हैं यही कुछ प्रमुक उद्देस हैं इनको फुधार करने के लिए इसका समाधान करने के लिए ठीक है यह चीजें गलत ना हो ठीक है जैसे दहेच चलता बहुपतनी बिवाँ चलता है सब ना हो इसलिए यह अंदोलन किये जाते हैं ठीक है अगर आप पसने कि समाजिक क्रांत के बारे मतले हैं तो समाजिक क्रांत के बारे में जाने लिए शमाजिक क्रांत से मतलब यानि कि तात्पर परंपरा चली आ रही है समाजिक क्रांत से तात्पर है यह फिर मतलब है कि परंपरा में चली आ रही है समाजिक बिवाफ्था में उस मूल भूत परिवर्था में उस प्रकार का होता है जिसमें समाजिक मूल्यों और मन्यताओं का बिना ख्याल किये ही समाजिक प्रकार के रूप में परिवर्तन हो जाता है शमाज में एकता की कमी हो जाती बाई समाज में अगर एकता रहे कोई कारे करने की तो वो समाज जरूर एक नद एक दिन अच्छे लेव हमेशा वह नीचे रहेगा और कभी भी आगे नहीं बढ़वकता तो इसलिए जरूरी है कि हर एक समाज को एकता बना के चलना चाहिए ठीक है और समाजिक अफ्त बिस्तिता में ब्रद्धी हो जाती है इस वज़ा फे समस्याएं भी आ जाती है उके उसके वाद इसी में लिखे समाजिक रांद के बारे में लिखा कि समाजिक रांद वह तीब्र समाजिक परिवर्तन है मतलब कि बहुत तेजी से वह समाजिक परिवर्तन है जिसके परेडाम सरूप जिसके परेडाम सरूप विक्तियों को एक दूफरे से समब्रद रखने वाली राजनितिक कणिया समाप्त हो जाती है तो इस प्रिकार समाजिक क्रांट के बारे में लिखेंगे हलाकि 100% कभी नहीं पासा है कुछ परिच्वां में पासा है इफलेश कुम 60% मान के चलते हैं कि आ सकता वाकी 40% नहीं आ सकता और जो अगला प्रशन है यह गारंटी के साथ आएगा ही आएगा दो समाजिक परिवर्तन के चक्रे और रेकिस धान्त की परिभासा प्रस दोनों की परिभासा प्रस दोनों की परिभासा प्ता है यह आएगा यह आएगा तो इसका उत्तर लिखेंगे कि समाजिक परिवर्तन के चक्रे फिद्धान्त के नुसार समाजिक परिवर्तन कभी एक बि देखनेों को मिलती है इसके समर्थक प्रमुक्ष इस्पन्गलर सोहुकीन टाइनवी फैरोटो अधि प्रमुक्षामाफ साफ्त्री को इस बात को इन्होंने सब्चारा है चक्रेफिद्धान्त के अंचरगत और रहें पर रेक्षिद्धान्त हैं इस मानिता पर आधारित है कि समाजिक परिवर्तन की प्रिवत्त एक ही दिशा में आगी की और बढ़ने की होती है, मतब कि ये एक ही दिशा में बढ़ती है, जो पहला है वो सभी दिशाओं में होता है, और ये जो है रेखे जो फिद्धान्त है, ये जो है वो एक ही दिशा में आगे की और बढ़ने की होत तो इस प्रकार लिखेंगे दोनों के बारे हम हरा की महात्पोंट प्रस्ण है आज किस वीडियों बस इतना ही कोश्चन कवर करेंगे ज्यादा नहीं जाएं कि वीडियो ज़्या लंबी नहीं हो और जो मैंने कोश्चन बता हैं इन में से तर बारे हमें स्थक्राइब आनिक टेल्प समय उसकते हैं और यहाइन वीडियो देख लेगी और तो आपको पूरी तैयारी करए जाएगी और सभी कोश्चन एंसर को आपको और सब्सिज णो सकते और और आपको हमारी website पर भी यह सब question answer मिल जाएंगी इसका लिंक वीडियो के discussion में और उस website का नाम है dear student ठीक है dear student.in इस website पर आपको मिल जाएंगी ठीक है चालिए मिलते हैं कोड़ने वीडियो में जब तक लिए जाहिंद